नमस्कार। क्या आप भी चमत्कार में विश्वास करते हो? क्या आप भी बैठे बैठे बस ख्याली पुलाव दिमाग में चलाते रहते हो? अरे यार मेरी लाइफ में ऐसा हो जाए तो कितना अच्छा रहता है, अरे यार मेरी लाइफ में अच्छा पैसा आ जाए तो कितना अच्छा रहे, अरे यार मेरी लाइफ में ऐसी गाड़ी घोड़े बंगले हो जाए तो कैसा रहे। चमत्कार के भरोसे आप बैठे हो ना तो आप इस संसार के सबसे मूर्ख व्यक्ति हो। चमत्कार क्या किसी इंसान के जीवन में बैठे बैठे चमत्कार होगा? क्यों होगा? आप विदाउट hard work के चमत्कार का भरोसा रख रहे हो, क्यों? आजकल के लोग क्या है कि रातों रात सफलता पाना चाहते हैं, रातों रात शिखर पर पहुंचना चाहते हैं। बस थोड़ी मेहनत करते हैं और भगवान से दुआ करते हैं, भगवान हमारी लाइफ में चमत्कार हो जाए। बस थोड़ा सा कुछ करते हैं, थोड़ा सा hard work करते हैं और असफल हो जाते तो भगवान मेरी लाइफ में ये नहीं हुआ है, मेरी लाइफ में चमत्कार नहीं हुआ। आखिर आप अपनी लाइफ में चमत्कार की आशा क्यों करते हो? आप भगवान को मानते हो, भगवान की पूजा करते हो, भगवान को सर्वशक्तिमान समझते हो। जब भगवान, जब स्वयं भगवान ने चमत्कार की आस नहीं की इस दुनिया में, जब स्वयं भगवान ने चमत्कार पर विश्वास नहीं किया तो फिर आप चमत्कार पर विश्वास क्यों करते हो? आप तो मनुष्य हो, आप तो इंसान हो। वो तो स्वयं भगवान थे तो भी उन्होंने चमत्कार पर भरोसा नहीं किया। उन्होंने अपनी मेहनत पर भरोसा किया, अपने hard work पर भरोसा किया। तो फिर आप अपनी लाइफ में चमत्कार पर भरोसा क्यों करते हो? आप अपने hard work, आप अपनी मेहनत पर भरोसा करो। जब आप अपनी मेहनत पर भरोसा करोगे ना, अपने hard work पर भरोसा करोगे तो आपकी लाइफ में चमत्कार होगा। बट विदाउट मेहनत चमत्कार नहीं होगा। चमत्कार उसी के साथ में होता है जो मेहनत करता है, उसके साथ जरूर चमत्कार होगा। डेफिनेटली मैं मान सक, मैं मानता हूं और हंड्रेड परसेंट श्योर कहता हूं, जो मेहनत करता है उसके साथ चमत्कार होता है। लेकिन जो मेहनत नहीं करता है फिर चमत्कार कैसे होगा? रामायण में भगवान श्री राम का एक घटना आती है, जब भगवान श्री राम सीता की खोज में लंका के लिए जाने लगते तो रास्ते में समुद्र पड़ता है। आप, आपने रामायण देखी होगी तो उस रास्ते में समुद्र पड़ता है। भगवान श्री राम में इतनी शक्तियां थी, भगवान श्री राम चाहते तो एक पल में अपने धनुष बाण से उस समुद्र को सुखा सकते थे।
लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने अपनी मेहनत पर विश्वास किया। जब जामवंत जी ने बताया कि भगवान आपकी सेना में नल और नील नाम के दो वानर हैं, उनको श्राप मिला था कि वो कोई भी वस्तु पानी में फेंकेंगे तो पानी में डूबेगी नहीं, तो आप नल और नील का प्रयोग करके आप इस समुद्र में रास्ता बना सकते हो। तो भगवान श्री राम ने नल और नील को आदेश दिया कि समुद्र में रास्ता बनाया जाए, और रास्ता बना। टाइम लगा, मेहनत लगी, वो रास्ता बना और भगवान श्री राम उस समुद्र के रास्ते लंका में गए। तो भगवान श्री राम चाहते तो एक सेकंड में उस समुद्र को सुखा सकते थे, लेकिन क्यों नहीं सुखाया? उनके पास में भी तो चमत्कार की शक्ति थी, लेकिन वो आप मनुष्य जाति को सिखाना चाहते थे कि जीवन में, लाइफ में कभी चमत्कार पर भरोसा न करें, अपनी मेहनत पर भरोसा करें। आप अपनी मेहनत पर भरोसा करोगे तो ऑटोमेटिक आपकी लाइफ में चमत्कार होगा। आप मेहनत नहीं करोगे तो चमत्कार नहीं होगा। महाभारत आपने देखे होंगे, भगवान श्री कृष्ण अर्जुन गीत, अर्जुन कहते हैं भगवान श्री कृष्ण से, हे प्रभु आप तो सर्वशक्तिमान हो, आपके सामने अधर्म हो रहा है, आपके सामने सब कुछ हो रहा है, कौरव हमारे साथ में अधर्म कर रहे हैं, कौरव हमारे ऊपर अत्याचार करते हैं, प्रभु इसको रोकिए। भगवान श्री कृष्ण चाहते थे तो महाभारत का युद्ध एक सेकंड में खत्म कर सकते थे। उनका सुदर्शन चक्र की ताकत आपने देखी होगी, वो चमत्कार सुदर्शन चक्र से कर सकते थे और एक पल में कौरवों की सेना को नष्ट कर सकते थे। लेकिन उन्होंने ऐसा क्यों नहीं किया? क्योंकि वो अर्जुन को सिखाना चाहते हैं कि अर्जुन मेहनत के दम पर तुम सब कुछ पा सकते हो। आप लोगों को मेहनत करनी होगी, मेहनत से इस युद्ध को जीतना होगा। तो जब स्वयं भगवान ने चमत्कार पर विश्वास नहीं किया, अपनी मेहनत पर विश्वास किया, तो आप चमत्कार पर विश्वास क्यों करते हो? तो लाइफ में हमेशा hard work पर विश्वास करना, अपनी मेहनत पर विश्वास करना। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि जो इंसान मेहनत करता है ना, उसके लाइफ में अवश्य चमत्कार होते हैं। गीता में कहते हैं बिना मेहनत करने वाले इंसान के जीवन में कभी चमत्कार नहीं होते। तो लाइफ में कभी भी चमत्कार के भरोसे मत बैठना। सब कुछ पाना होगा आपको अपनी hard work, आपकी मेहनत से आपको पाना होगा।